Hello friends, मेरा नाम है सचिन और आज आप देख रहे हैं हमारा खास शो जो आपको फिल्म जगत और एंटरटेनमेंट की खबरों से गुदगुदाने के लिए हमेशा तैयार रहता है। तो आज के एपिसोड में मैं फिर से लेकर आया हूँ एंटरटेनमेंट का तगड़ा डोज। आज हम बात करेंगे vicky kaushal और कैटरीना कैफ की। हाल ही में vicky kaushal अपने नए गाने के लिए सोशल मीडिया पर वाहवाही बटोरते दिख रहे हैं और इसी गाने को फिल्म के प्रमोशन के दौरान हमें पता चला कि विक्की और कैटरीना के बीच बहुत सारे सीक्रेट्स हैं। तो आइए आपको भी सीक्रेट्स बताते हैं। vicky kaushal, tripti dimri और पंजाबी सिंगर एमी की फिल्म bad newz उन्नीस जुलाई के दिन सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है। फिल्म के रिलीज में अब सिर्फ नौ दिन बाकी हैं। ऐसे में विक्की अपनी अपकमिंग फिल्म का जमकर प्रमोशन कर रहे हैं। प्रमोशन के दौरान विक्की ने अपनी पत्नी कैटरीना कैफ से जुड़ा मजेदार किस्सा शेयर किया। उन्होंने बताया कि उन्होंने कैटरीना के साथ करवा चौथ का व्रत रखा था, तब क्या हुआ था, आप भी सुनिए। विक्की से पूछा गया कि क्या उसने करवा चौथ का व्रत रखा था और क्या उसे मुश्किल भी हुई। इसका जवाब देते हुए विक्की ने बताया कि वो बहुत ही स्ट्रिक्ट डाइट फॉलो करते हैं और अपनी हेल्थ मेंटेन रखते हैं, इसलिए उन्हें कोई परेशानी नहीं हुई। लेकिन कैटरीना गूगल क्वीन है। करवा चौथ वाले दिन कैटरीना ने गूगल से पूछा था कि चांद कब निकलेगा। गूगल ने कहा था कि रात साढ़े आठ बजे वहां पर दिखा रहा है। विक्की ने आगे बताया कि मैंने कैटरीना से मना कर दिया था कि चांद गूगल के हिसाब से नहीं चलता, वो तभी आएगा जब उसे आना होगा। गूगल बादलों के मूवमेंट का अनुमान नहीं लगा सकता। लेकिन वो नहीं मानी और जैसा मैंने कहा था वैसा ही हुआ। साढ़े आठ बजे के बाद चांद नहीं निकला। साढ़े आठ तक वो बिल्कुल ठीक रही, लेकिन उसके बाद वो परेशान हो गई और उसे भूख लगने लगी। इससे पहले भी दिए गए इंटरव्यू में कैटरीना ने बताया था कि उन्हें करवा चौथ का एक्सपीरियंस काफ़ी अजीब रहा। कैटरीना ने कहा कि सबसे अच्छी चीज़ तो ये थी कि vicky kaushal ने उनके लिए व्रत रखा था। उन्हें ये बिल्कुल उम्मीद थी कि विक्की उन्हें अकेले व्रत रखने नहीं देंगे और ऐसा ही हुआ। उनके बिना कुछ कहे विक्की ने व्रत रख लिया। इसके अलावा कैटरीना के सास और ससुर भी उनके घर करवा चौथ के मौके पर आए थे। घर पर पूजा हुई थी और बहुत कुछ अच्छा हुआ था। ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रहिए News World India.